तो फर्स्ट टॉपिक हम लेने वाल हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल ओफ कांटिंग तो नाम से पता लग रहा है फंडामेंटल प्रिंसिपल ओफ कांटिंग या गणना का मौलिक सिध्धान तो कहीं भी गणना करनी है कुछ तरीके गिनने है मुझे किसी काम को करने के कितने तरीके होंगे तो गणना कैसे करते हैं गणना करने का मौलिक सिध्धान क्या है फंडामेंटल प्रिंसिपल क्या है उसकी हम बात करना चाहते हैं और इस टॉपिक में जो पहला नियम हम लेने वाले हैं, गर्णा के मौलिक सिध्धान्त में, वो पहला नियम है आपका गुणन्त का नियम. प्रिंसिपल ओफ मल्टिप्केशन, ठीक है? तो प्रिंसिपल ओफ मल्टिप्केशन आप पढ़ने जा रहे हो, अब क्या है ये प्रिंसिपल ओफ मल्टिप्केशन, एक एक एक्जाम्बल से समझते हैं, प्रिंसिपल ओफ मल्टिप्केशन, तो गुणन्त का नियम क्या है? लिख लिजिए, एक लाइन नौट कर लेते हैं पहले इसमें पिर आगे बढ़ते हैं, तो लिख लीजिए एक लाइन, यदि, यदि किसी काम A को करने के, यदि किसी कार्य A को करने के M तरीके हैं, तथा कार्य B को करने के N तरीके हैं, कार्य A M तरीकों से किया जा सकता है, कार्य B N तरीकों से किया जा सकता है, तो A और B को करने के, A और B, A तथा B, A and B, A, फिर B, मतलब A और B दोनों को साथ में करने के तरीके हमें फाइंड जरने हैं, तो A और B को करने के तरीके, ठीक हैं, हिंडी वाला और लगा रहा है, मतलब A भी हो रहा है और B भी हो रहा है, तो A को करने के M तरीके, B को करने के N तरीके, तो A और B, A तथा B, दोनों को करने के तरीके कितने हो जाते हैं, m into n तरीके हो जाते हैं ये चीज ध्यान लगी है समझते हैं इस चीज को क्या लिखा है है सीधा सा ये statement आ गया समझ में मतलब उतना समझ में नहीं आयोगा बट statement क्या लिखा है वो तो समझ में आ गया न मतलब कोई एक काम आप m तरीके से कर सकते हैं दूसरा काम N तरीके से कर सकते हैं, दोनों काम अगर करना है आपको, A B करना है, B B करना है, तो A and B करने के तरीके कितने हैं आपके पाद, आपके पास M into N तरीके होते हैं, कैसे होते हैं, थोड़ा सा समझते हैं इसको, समझी आगे, मतलब एक example से समझते हैं, question लिखिए, मतलब मान लीजिए, मैं अभी quota में हूँ, ठीक है, यह है अपना quota, हाँ, quota से मुझे कहा जाना है, Delhi जाना है, quota से मुझे पहुँचना है Delhi, ठीक है, बट quota से Delhi जाने के लिए, ठीक है, मतलब बीच में, जेपूर में एक important person है, जिससे मिलना मुझे जरूरी है, ठीक है, तो अब मुझे quota से जेपूर जाने के अलग-अलग route हो सकता है, मैं बाई, जेपूर से दिल्ली जाने के तीन रास्ते है, अब मुझे जाना तो है quota से Delhi, बट वाया जेपूर ही जाना है, जेपूर में एक important person है, जिससे मेरा मिलना जुलना चलता रहता है, तो मैं quota से जेपूर पहले उस person से मिलूँगा, फिर दिल्ली जाना, ठीक, तो quota से जेपूर ज है, एक बार गिनके बताओ, ये मतलब इनको कुछ numbering देदू, ये हो गया, रास्ता नमबर एक, रास्ता नमबर टू, रास्ता नमबर थ्री, सबके अलग-अलग नमबर दे दिये, ये मतलब इधर बात करूँगा, तो इधर रास्ता नमबर एक, दो, तीन, रास्ता मतलब व quota to Delhi आपको पहुँचना है बठके से जाना है वाया जेपूर जेपूर जाना ज़रूरी है वही वरना जेपूर वाला नाराज हो जाएगा ठीक है मेरा खास ट्रेंड है जेपूर में उससे मिलके ही जाना है मुझे तो कितने थरीके होंगे हैं कोई जवाब बिल्कुल गणना गरनी है वहीं काम करना हूं तो गिनू मैं हो सकता है मैं KOTA से J doubre इस way number 1 पहले रास्ते से जा रहा हूं तो KOTA से J doubre पहले रास्ते से गया फिर इधर W1 W1 W2 W3 W4 इन में से कौई भी रास्ता لे सकता हूं मतलब कितने रास्ते होगे, यह अगर W1 चुनता हूँ, तो इधर हो सकता है W1, W2, W3, W4 चुनू, मतलब 4 रास्ते तो यह होगे, ठिक, कोटा से जेपुर के लिए W1 लिया, तो 4 रास्ते मिल रहे हैं, फिर अगर यहां से W2 से चला गया, तो इधर 4 रास्ते हैं, फिर से मतलब अगर count किया है, कि यहां से W1 गया, 4 रास्ते, W2 के साथ 4 रास्ते, W3 के साथ 4 रास्ते, तो 4, 4, 4, 4, कितने होगे, 12 रास्ते मिल गें, ठिक हैं, तो यही चीज, अब principle of multiplication, अगर गुणन का नियम यूज़ करोगे, तो direct भी मिल जाएगा, कोटा से जेपुर, और जेपुर से देली, या कोटा से जेपुर, फिर जेपुर से देली, दोनों काम साथ में करना है, आपको कोटा से जेपुर भी जाना है, और जेपुर से देली भी जाना है, तो अगर दोनों काम हो रहे हैं, तो A काम को करने के कितने तरीके वे, 3, B काम को करने के कितने तरीके वे, 4, तो इधर 3 तरीके, इधर 4 तरीके, करने दोनों यह आपको कोटा से जेपूर जाना है, फिर जेपूर से दिल्ली भी जाना है, तो total तरीके अगर गुणन का नियम लगाऊगे, तो कारे A करने के 3 तरीके, कारे B करने के 4 तरीके, के अगर multiply कर दोगे तो कुल तरीके कितने आ जाएंगे आपके पास 12 आ जाएंगे 12 यह बाद समझ मैं यह होता है आपका गुणंग का नियम A कारे को करने के M तरीके थे B कारे को करने के N तरीके थे तो A और B दोनो A और B मतलब इस तरह का कहीं भी statement आ जाए A और B, A सथा B इसको करने के तरीके या A फिर B यह दो लेंग्स समझ देना A और B लिखाओ या A फिर B तो यहां कोटा से जेपूर फिर जेपूर से दिल ली तो फिर आ गया है और आ गया तो आपको क्या करना है multiplication लगाना यह है fundamental principle of counting ठीक है बतलब गरना का मुलिक सिध्धान से यह आपको याद रखना है तो तरीके क्या हो जाएंगे दोनों काम हो रहे हैं तो multiply हो जाएंगे 3 x 4 बराबर टोटल 12 तरीके होंगे कोटा से दिल ली जाने के हाँ अब इसी क्योश्चन में अगर हलका पुलका सा परिवर्तन कर दिया जाए हलका पुलका परिवर्तन कर रहा हूं बिल्कुल छोटा सा हाँ तो हलका सा परिवर्तन क्या करते हैं मैं यह आपका first part था second part में अगर मैंने पूछ लिया आपसे की बई कोटा से जेपूर होके आपको दिल्ली जाना है और फिर से आते टाइम भी इस important person से मिलके आना है मतलब कोटा से डेली वाया जेपूर पहुंचना है और फिर आते तरीके कितने हो सकते हैं total कितने अलग अलग राष्टे हो सकते हैं जिन से आप जाके वापिस आ सकते हो अब बताईए कीजिए गणना आता है ना करना करना बच्पन में सिखाया है मतलब मैं बहुत अच्छे से आपको गिनना सिखाया है 1 2 3 4 5 बस बैसे count करना है और से इस रास्ते से फिर वह सारे count करूं या अगर मुझे गुड़न का नियम पता है तो यह काम कापी आसान हो जाता है कैसे आसान होता है मुझे करना क्या है वह समझ यह मैंना question क्या है मेरा समझ में आ गया मुझे कोटा 2 दिल्ली जाना है कोटा से कहां पहुंचना है मुझे přेस्ट으면 है वाया जेपूर और फिर क्या करना है फिर वापस भी आना है einen वाफट पर वापस कोता आना थिक है वाया जेपूर मतलब अभी भी जेपूर वाले से मिलकर आना है जेपुर वाले बंदे को हम छोड़ नहीं सकते हैं, यह देहां बता है, हाँ, तो कोटा से दिल्ली जाना है, बट बीच में जेपुर वाले से मिलना है, दिल्ली से फिर से कोटा आएंगे, तो फिर बीच में उससे मिल जाएंगे, clear, तो इसके तरीके कितने होंगे, यह बताइ दिल्ली, ठीक है, जेपुर से डेली कोँच गए, और फिर क्या कर रहे हो अब, फिर देली से जेपुर आ रहे हो न, और फिर, फिर क्या किया, जेपुर से कोटा हो गए, यह बात समझ में आई, हाँ, तो क्या लग रहा है सब जगा, फिर लग रहा है न, देन, कोटा से जैपूर से देली फिर देली से जैपूर फिर जैपूर से कोटा तभी अपना कार्य पूरा होगा ठीक है हाँ तो इस कार्य को करने में total number of तरीके कितने होंगे कितने तरीके लगे कितने तरीके से कारी किया जा सकता है वो मुझे count करना है, गणना करनी है उन तरीक होगी, तो क्या गरूँगा, quota से जेपुर जाने के 3 तरीके, into जेपुर से दिल्ली जाने के 4 तरीके, into जेपुर से कोटा आने के 3 तरीके, यह answer आजाएगा आपका, कितना हैगा? 144, total 144 तरीके होगे, जो काम मैं बोल रहा हूँ, जेपूर होके और फिर दिल्ली से कोटा आना है जेपूर होके तो टोटल 144 रास्तों से आप आ सकते हो 144 तरीक होगे हैं समझ में आ रही होगी यह बात तो यह है अपना गणना का गुणन का नियम जब भी बीच में और आ गया दो कारी होगे या फिर आ गया मतलब एक काम complete हुआ फिर दूसरा करना है फिर तीसरा करना है फिर चोथा तो वह नहीं क्या करेंगे हम तरीकों को गुणा करेंगे तरीकों का multiplication करेंगे, यह आपका fundamental principle of multiplication, clear हुआ, चलिए, इसी में एक दो चर्चा हैं, और कर लें, यह note कर लिया होगा, आपने पूरा, ठीक, एक दो छोटी-मोटी चर्चा हैं, और करते हैं, मतलब कोटा से जेपूर, फिर से इसी question पर आजाते हैं, इसी question में थोड़ा सा change कर दो, इसमें भी चलिए, थोड़ा सा change इसमें भी कर लेंगे, यह समझ में आ गया, जो अभी लिखा हुआ है, वो question आपको समझ में आ जाना चाहिए, अब फिर से बात करते हैं, थोड़ा सा एक हो, वह आपने कुछ कांड कर दिया, मतलब फिर से जिस रास्ते से गय हो, उस रास्ते से वापस नहीं आ सकते, जाते टाइम आपने कुछ ऐसा काम किया है, कि अब अगर वापिस आए, तो पिट जाओगे, तो सेम रास्ते से आपको वापिस नहीं आना है, यह condition है, ठीक, अब दिल्ली से वापिस चोड़ते हैं, अभी सिर्फ कोटा से दिल्ली कोचते हैं, तो कोटा टु देली वाया जेपूर जाना है, बट इस बार condition क्या है, कि जाने का रस्ता और आने का रस्ता अलग-अलग होना चाहिए, जिस रस्ते से गय थे, उस रस्ते पर दुबारा नह नहीं आना है, मतलब जाने वा आने के रास्ते भिन हो, ये condition दे लिए आपको, यदि जाने, अभी आतो रही नहीं है, अभी तो जा रहे हैं, ठीक है, तो जाने के तो फिर कोई आई नहीं, पर्ष्ट वाले चाहिए, इसे उटाते हैं, second वाले केस ले रहा हूँ, second वाले में क्या है, कोटा से देली, बया जेपूर, याना है, फिर वापिस कोटा से जेपूर आना है, बड़ गंडिशन क्या है, condition यही है कि जाने वा आने के रास्ते भिन हो जिस रास्ते से एक बार निकल गए उस रास्ते पर दुबारा कदम नहीं रखना है तो जाने वा आने के रास्ते भिन हो हाँ तो ऐसे कितने तरीके होंगे अब count करके बताईए मुझे जिनके बताइए कितने रस्ते हो सकते हैं क्या करेंगे कोटा से जेपुर गए तीनों में से किसी एक रस्ते से गए होंगे तो जाने के तरीके कितने थे मेरे पास तीन ही थे कोटा से जेपुर जाने के तीन तरीके पिर जेपूर से दिल्ली जाने के कितने तरीके हैं चार तरीके हैं तो ये लिख दिया मैंने चार अब बताईए दिल्ली से जेपूर आने के कितने तरीके हैं इन चारों में से किसी एक रस्ते से आप गए थे तो जिस रस्ते से चले गए वहाँ दुबारा कदम नहीं रखना है मतलब जिस से गए उस रस्ते को हटा दो ब्लॉक कर दो उस रस्ते को कि ये रस्ता है ही नहीं अपने लिए आरी ये बात समझ मैं तो चार रस्तों में से किसी एक रस्ते से गए थे उस रस्ते को block कर दिया कि आते टाइम इस रस्ते से आना ही नहीं है तो फिर क्या करेंगे हम कितने रस्ते बचे आने के लिए तीनी बचे ना कोई एक बंद हो गया तो आने के रस्ते कितने हुए है कहां से आने के दिल्ली से जेपूर आने के मेरे पास 3 रस्ते बचे, वैसे ही quota to Jaipur भी इन 3 में से किसी एक रस्ते से गया था तो जिस रस्ते से गया था उस रस्ते की मैंने सड़की उडवा दी, टीक है तो अब कितने रस्ते बचे एक जिस्ते गहे से उसको ओड़ा दिया तो बचे कितने, 2 लिज बचे है ना तो जिस रस्ते से गए उससे अगर वापिस नहीं आते हैं तो टोटल नंबर ओफ तरीके तरीकों की संख्या कितनी आ जाएगी कितनी आएगी किया क्याकुलेट करके देखिए 72 तो ऐसे 72 तरीके होगे अगर जाने वा आने के रास्ते दिन हो तो यह चीज़ समझ में आई तो क्या कर रहे हैं तरीकों को गुणा कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं क्योंकि एक काम हुआ फिर दूसरा हुआ फिर तीसरा हुआ फिर जोसा हुआ तो जब भी फिर आ जाए काम A और B को करने के तरीके M into N होते हैं या A, फिर B, फिर C, फिर D इस तरह के काम हैं, तो सारे काम को करने के तरीकों का गुणनफल करना है आपको यह होता है, fundamental principle of multiplication, तो multiplication का rule समझ में आगया होगा, कब multiply करना है चीजों को, clear हैं, तो यह था आपका fundamental principle of multiplication, principle of multiplication के बाद, next अगर बात रिकों नियम है अपने मौलिक सिध्धनतों में, second नियम आता है, second नियम का नाम है, योग का नियम, योग का नियम क्या है, योग, मतलब basic यह ही है, इस chapter के जो हम पढ़ रहे हैं, multiplication, addition, अगर यह rule अगर आपको याद होगे, तो यह समझ लो, maximum question, आदे question तो आप ऐसे ही निम् सिर्फ गढ़ना करके, मतलब बिना NPR, NCR का use की आप question कर लोगे, तो यह जो principle of multiplication, principle of addition पढ़ रहे हैं, important नियम है, मतलब ऐसे ही नियम है, सबसे important पार्ट यह समझ लो, chapter का यही है, यह चीज़ अगर समझ में आगी, तब ही आपको आगे समझ में आएगा कि कहा मैं multiply लगा हू का प्लस लगा हूँ, प्लस और multiply लगाना आगया, तो यह समझ लो, आधा काम complete होगे आपका, बाकी तो formula है, वो तो आप लगाते ही रहोगे, तो वो तरीके आगे भी देखने है, तो योग का नियम क्या होता है, principle of addition, समझ में आ रही होगी चीज़े, बस basic चीज़े हैं, यह basics अगर ढंक से समझ में आगे ना, तो आगे chapter को समझने में बहुत आसानी रहेगी, तो starting से ही, ढंक से समझ से चलना, principle of addition की बात कर रहा हूँ, तो addition की बात कैसे करेंगे, मतलब addition में क्या लगेगा, लिख लीजी यह पहले, कि कार्य A को करने के M तरीक है, कार्य A M तरीकों से किया जा सकता है, तथा कार्य B, तथा कार्य B N तरीकों से कर सकते हैं, कार्य A को करने के M तरीक हैं, कार्य B को करने के N तरीके हैं, तो कार्य A या B, A या B को करने के तरीके, A या B को करने के तरीके कितने मिलेंगे जब भी या आजाए या तो A हो रहा है या B हो रहा है मतलब दोनों साथ में नहीं हो रहे है तो उस केस में तरीकों को क्या करेंगे हम जोड देंगे M प्लस N तरीके से कारिय A या B किया जा सकता है बतलब थोड़ा सा समझते हैं इस चीज को, क्या लिखा हुआ हैं, यह सिम्पल सी कोई कहान ही ले ली मैंने, यह एक cinema hall ले लेता हूं जलिए, यह cinema hall अपने, cinema hall में हो क्या रहा हैं, तीन रास्ते, फ्रंट में हैं, सामने की साइट तीन रास्ते हैं, और पीछे की साइट दो रास्ते हैं, ऐसे होता है ना, आप जब मुवी देखने जाते हो, तो enter तो सामने से होते हो, बड़े, मतलब सजे धजे वाले gate से, बट बार कैसे निकालता है, वो पीछे सीड़ी वाले रास्ते से बार निकालता है, तो वेसा ही कुछ है अपने पास, तीन entry gate हैं, और पीछे ऐसे दो exit gate हैं, अब entry और exit नामने दे रहा हूँ, पाच gate दे रखे हैं, cinema hall के, तो यह होगे आपका gate number one, gate number two, gate number three, gate number four, gate number five, अगर आप से पूछा जाए, कि cinema hall में total 5 gate दिये वह है, cinema hall में enter होने के total तरीके बताईए, तो क्या बताओगे, आपके पास 3 gate इधर से हैं, 2 gate इधर से हैं, तो cinema hall के अंदर जाने के total तरीके कितने हुए, बही कोई gate मना थोड़ी कर रहा है, अभी कोई condition नहीं है न, तो आप किसी भी gate से अंदर जा सकते हो, तो या तो तो तीनो front वाले gate से जाओगे, या दोनो back वाले gate से जाओगे, तो total तरीके cinema hall में enter होने के, जोशन समझ में आगया, cinema hall में 3 gate सामने, 2 gate पीछे से, total अंदर जाने के तरीके पूछ रहा है, कितने तरीके बता देंगे हम, या तो front side के gate से जाओगे, या back side के gate से जाओगे, तो front side के gate कितने है, 3, और back side में gate कितने है, 2, क्या किया हमने, दोनों तरीकों को plus कर दिया, सामने से जाने के तरीके या पीछे से या आ रहा है ना इसा तो नहीं होगा पांचो गेट से एक साथ गुज जाओगे एक गेट से मेरा हाथ जाएगा एक गेट से मेरा पाऊं जाएगा वैसा नहीं चलेगा ना तो आप जहां भी जा रहे हो किसी एक ही gate से जा रहे हो तो आप या तो इस gate से जाओगे या इस gate से जाओगे मतलब या तो सामने वाले gate से जाओगे या पीछ वाले gate से जाओगे ठीक है तो बीच में या आ गया ठीक है तो या आ गया मतलब इंग्लिश वाला और बोल रहता है इंग्लिश वाला और ही है यह आ गया तो इस case में क्या बोलेंगे तो मतलब आगे से जाने के तरीके 3 पीछे जाने के तरीके 2 तो 3 प्लस 2 यह आ रहा है मतलब तरीकों को प्लस करना है यह होता है अब यहां भी अगर कंडिशन लग जा है मतलब पहला क्या था क्या फैंड कि हमने नंबर ओफ वेस मतलब तरीके इसके टू एंटर दी तिनेमा होल किनेमा होल मान लेते हैं नॉर्मल होल मान लेते हैं जो भी तो टोटल पांच तरीके यह बात समझ मैं अब इसी में सेकेंड पॉइंट अगर मैंने ले लिया कि वही आपको जो टीन गेट यह फ्रंट है अपका ठीक है यहां फ्रंट एलिफ देता हूं तो यह फ्रंट हो गया और यह बैक मतलब यहां आपको सीडियो एडियो से उतार के गई डारेक बाहर निकाल देते हैं वह अले गेट है तो अब अगला क्या है इसी में क्योश्चन अपना यह है कि यदि फ्रंट गेट से क्या करनी है आपको एंट्री करनी है एंट्री फ्रंट गेट से हो और एग्जिट बैक गेट से हो इसके तरीके बताईए फ्रंट गेट से एंट्री और एग्जिट बैक गेट से हो तो अब इसके तरीके कितने काउंट करोगे बता सकते हो तरीके मतलब कैसे count करना है वो चीज समझ में आरी है आपको थोड़ा सा मतलब कोशिश करोगे तो सब समझ में आएगा क्या कर सकता है मुझे front वाले gate से enter करना है back वाले gate से exit करना है तो इधर से हो सकता है gate number 1 से अंदर जाओ और इधर या तो gate number 4 से बाहर निकलूगा है से exit होगा बतलब दो तरीके तो यदे हो गए इसके बाद अगर गैट No.2 से enter होता हूं तब भी do say enter होके बैक sadu से exit हो ना है तो यहा तो फोर से exit होगा या फाइप McCarthyत होगा ठीक है है अगर gate No.3 से enter हुआ कभ भी या फोर से exit या फाइप से exit तो तो टोटल तरीके मुझे count करके बताइए, यह entry gate है और यह exit gate है, ठीक है ना, तो मिल गए है, total, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यह तो total counting होगी, वही चीज बोल रहा हूँ कि counting, छोटी मोटी चीज़े होगी है, तो direct गिन के भी answer दे सकते हो, आप आपको जो रही नहीं है, permutation combination पता ही हो, आ आप simple गणना कीजिए, counting कीजिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 answer आएगा 100%, ठीक, तो कई सारे question ऐसे भी मिल जाएंगे, जह आपको जिंती करके भी answer दे सकते हो, हाँ, तो क्या चल रहा है है, मतलब कैसे करना है question मुझे, मुझे enter होना है, फिर exit होना है, तो यह तो फिर आ गया, ठीक है, फिर आगया मतलब क्या करेंगे, हम multiplication कर देंगे, मतलब front gate से enter और फिर exit back gate से, तो front gate से enter होने के कितने तरीके, तीन तरीके, तीन में से किसी भी gate से enter हो सकता हूँ, और back gate से exit होने के तरीके कितने दू, तो यहाँ फिर आगया, पहले enter, फिर exit, फिर आगया मतलब कौन सा principle लग और total answer आजाएगा आपका, clear, या फिर अगर addition से करते हैं, तो addition से भी कर सकते थे, योग के नियम से कैसे करते हैं, जी वन से, गेट नमबर वन से एंटर होके बाहर जाने हैं कि इतने तरीके हैं मेरे पास, दो तरीके, वन से एंटर और बाहर जाने के दो तरीके, फिर, पिर नी, या, या तो जी वन से एंटर होगा, या जी टू से एंटर होगा, या जी टू से एंटर होगा, तीन केस बन रह भी के अभी बी दो तरिक हैं या तो इसे बार या ने के तरीक आभी भी से यह जी रहं से बार अजा या जी चीटू या झीचल में क्या रहा है यह लासद क्या करना है तरीकों को प्लस करना यह फंचमें तो जीवन से एंटर या गनूं उसे इंटर या जी कि आप ऐसे भी लिख सकते थे कि 2 फ्लस 2 फ्लस 2 बराबर 6 तो यह भी वह यह बिख रहाता तो प्रिंसिपल ओफ मल्टिप्केशन या प्रिंसिपल ओफ एडिशन केसे यूज़ करना है जा भी या आ रहा है वह आप तरीकों को प्लस करोगे जा भी और आ रहा है या मतलब हिंदी वाला या नि या तो और है या फिर क्या आएगा फिर आ जाएगा ए फिर बी फिर सी तो फिर आ गया है और आ गया तो उस केस में क्या करना है आपको मल्टिप्लाई करना है तो का मल्टिप्लाई करना है का प्लस करना है यह चीज समझ में आगी, यह चीज मतलब important चीज है, यह चीज समझ में आ जानी चाहिए, मतलब basic chapter का यही है, गणना के मौलिक सिद्धान समझ में आएंगे, तब ही गणना की जो पूरी आप theory of counting में permutation combination पढ़ रहा है, उसकी clarity मतलब basic यहीं से जंदेट होता है, तो यह चीज बहुत अच्छे से समझ लेना, इसके बाद आगे start करते हैं, मतलब एक छोटा सा question इसी पर try करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, तो एक छोटा सा question लिख लेना, question क्या है अपना, मतलब simple सा question है, note करो, मतलब एक almari अपने पास एक rake है, उस rake में अपने पास क्या है, 10 पढ़ी हुई है math की book, और 5 रखी हुई है physics की book, ठीक है, 10 math और 5 physics की books रखी हुई है, अब अगर आप से question पूछा जाता है, question क्या है अपना, पहला question है, कि तरीकों की संख्या ग्याद कीजिए, यह कितने तरीके से एक math या physics book को लिया जा सकता है, कितने तरीके से एक math या एक physics की किताब ली जा सकती है, उस तक ली जा सकती है, इसके तरीके बताईए कितने होंगे, question clear है, एक रेक हैं, दस मैस की बुक पड़ी हुई है और पांच फिजिक्स की बुक रखी हुए अलग-अलग बुक्स है सारी मतलब मैस की एक calculus होगी, एक algebra होगी algebra में भी एक हो सकते हैं अपनी सिंगेज हो, एक ariehanth हो एक कुछ और दूसरे publishers की यह से करके 10 किताबे math की हैं और 5 books रखी हुए total physics की ठीक है तो physics की तारी रखी होगी आपकी H.C. Verma, Irodo, DC Fondage होगी यह से करके 5 books रखी हुए तो अब बताईए तहला मुझे पता करना है एक math या एक physics की book उठानी है कितने तरीके होगी या आ रहा है बीच में या आ रहा है मतलब क्या करोगी आप एक math की book उठाने के तरीके और या मतलब plus कर दोगे physics की book उठाने के तरीके यही करना है तो math की book उठाने के तरीके कितने है math की कितनी किताब है, 10 है 10 में से कोई भी 1 उठा सकता हो तो 10 में से हो सकता है मैंने, मतलब M1 उठालू, M2 उठालू, M3, M4, M4 या M10 तो कितने तरीके होगे math की book उठाने के, 10 तरीके, या मतलब plus physics की book उठाने के तरीके कितने है, P1, P2, P3, P4 या P5, कोई एक ही लेंगे मतलब 5-5 तरीके दिख रहे हैं ना साब साब, तो कितने तरीके होगे total 15 तरीके, 15 तरीके होगे जिससे आप 1 math या 1 physics की book उठा सकते हो, मतलब 15 है तो total कितनी बुक उठा रहे हो, एक ही उठा रहे हो ना, तो 15 में से कोई एक उठाने के तरीके कितने होगे, 15 ही हुए, सामने 15 की दापे रख्या हुए है, कोई एक ही तो उठा नहीं है, तो 15 में से कोई एक उठा होगा, तो total तरीके कितने मिले आएंगे, 15 ही मिलेंगे, clear है, मतलब काफी ज्यादा बिलकुल basic की बात कर रहा है, basic counting की बात कर रहा है, बट यह चीज, mind के मतलब जो पढ़ते हैं, वो परदर परत आपका खुलता जाएगा, और अपने आप permutation combination की दुनिया में हम यहीं से enter होते चले जाएगे, तो यह बात समझ में आगी, अब इसी में अगर second part यह दे दिया यह है, 1 Math और 1 Physics की बुक आपको उठानी है, 10 Math 5 Physics आपके पास हैं, आपको क्या करना है, आपको 1 Math and 1 Physics की बुक उठानी है, end आगया, मतलब हिंदी वाला ओर, ठीक, हाँ, तो 1 Math and 1 Physics की बुक, मतलब इस बार आपको 2 किता पर उठानी है, यह बात समझ में आ रहीए, पहले क्य 10 प्लस 5 कर दिया 15 एक math and physics तो उस case में क्या हुआ आप दो किताबे उठाने के तरीके कितने होंगे आपके पास अगर समझ में आ रहा है बीच में और लगा हुआ है तो क्या करना पड़ेगा आपको multiplication करना पड़ेगा multiplication केसे करते हैं एक math की book उठाने के तरीके कितने हैं 10 एक physics की book उठाने के तरीके कितने 5 तो 10 इंटू 5 चांसर कितना आ जाना चाहिए 50 सही लग रहा है क्या बतलब देखके एकदम अचमबा तो नहीं हो ना सुर्फ 50 इसने तरीके कैसे होगे कैसे होगे M1 P2 हो सकती है P3 हो सकती है P4 हो सकती है P5 यही possibility है M1 P1 M1 P2 P3 P4 या P5 कितने तरीके होगे 5 तरीके तो यह मिल गए आगी बात समझ मैं अगर math की मैं M2 उठाता हूं तो math की अगर M2 उठाई तो फिर से P1 P2 P3 P4 P5 पाच तरीके ठीके वैसे ही M3 के लिए अगर math की M3 लेता ह सो पाच तरीके math की M5 लेता हूं सो फ़ाफ तरीके तो P5 P5 5 मिल रहा हैं और इन सब में हो क्या है या मैं एक ही उठानी है तो या तो M1 लोगा या M2 या M3 या M4 या M5 मतलब क्या लग रहा हैं सब में या लग रहा हैं या मतलब सारे तरीकों क्या करना है मुझे फ्लस करना है तो यह होगी basic गणना 5 फ्लस 5 फ्लस 5 फ्लस 5 फ्लस 5 फ्लस 5 कितना हो गया 5 को 5 बार 8 क्या किया अच्छा math की 10 book है 5 पर खतम नहीं होगा इस सिलसला इसके बाद m6 भी आएगी m7 भी आएगी m8 भी आएगी m9 भी और m10 भी आएगी और सब के लिए 55 तरीके काउंट होंगे तो math की 10 books के साथ physics की book लेने के 55 तरीके लब 10, 55, 55, 55, कितनी बार 8 करना है फुझे 10 बार 8 करना है तो answer आजाएगा 50 आरिए बास समझ में तो ये होगी अपने total गणना की बात तो मैंने direct भी गणना कर ली लग ये तो simple 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 में गणना ही कर रहा हूँ न normal जो बच्पन में सिखाई जाती थी उससे मैंने गणना कर ली इसकी या principle of multiplication पता है बीच में और आ रहा है एक math और एक physics की बुकले में है तो और आगे मतलब क्या करना है तरीकों को गुणा करना है तो math की बुकलेने के तरीके 10, physics की बुकलेने के तरीके 5 तो 10 दुना 5 आंसर आएगा 50, 50 ठीक है तो ये होता है आपका principle of multiplication, addition के से काम में लेता है ये clarity आ चुकी होगी मैंड में, समझ में आ चुकी होगी चीज़े अब ये चीज़ें अगर आपके समझ में आ चुकी है तो simple सी अभी तक ज़्यादा मतलब detail में कुछ भी बात नहीं किये मैंने simple सी counting की बात किये और उसके सबसे basic जो rule है principle of multiplication, principle of addition मतलब योग का नियम, गुणन का नियम, उनकी बात की है अब योग और गुणन के नियम अगर आपको clear है तो थोड़ा सा और आगे बढ़े है थोड़ा सा आगे अगर चलोगे तो चलिए इस पर कुछ अब मतलब इनी को योग और गुणन को ही प्रयोग करते हुए कुछ simple counting के हम questions ले लेते हैं जैसे, लीजिए question number one simple से basic basic question जिनमें आप मतलब अपना दिमाग लगा के बीना कोई NPR, NCR यूज़ किये बीना permutation मगर के कोई formula यूज़ किये डारेक्ट अपना mind से जो बचपन में हमने गिंती सिंखी दिना उस गिंती को यूज़ करके आपको answer find जरना है तो लिख ये पहला question पहला question क्या है? एक number लोग है आपके पास, number लोग सब ने देखे हैं न मतलब आज कल जो भी आपके बेग, आपके briefcase, suitcase, जो भी आ रहे हैं उन में तीन रिंग बनी होती है तीनो रिंग पे 0 से 9, 0 से 9 तक number लिखे होते हैं, सब को पता है न इस तरह का number लोग बना होता है, मतलब ये बना दूँ मैं यहां 3 डिजिट होती है सब में 0 से लेके 9 तक, 0 से 9 तक, 0 से 9 तक लेके number आ सकते हैं तो ऐसा कोई number लोग है जिसमें हर रिंग, यहां रिंग बनी हुए उन रिंग पे सब में 0 से लेके 0, 1, 2, 3, 4, 9, 9 तक यह numbers लिखे होगा है 0, 1, 2, 3 तो तीनो रिंग में 0 से 9 तक लिखे हो सकता है हाँ अब आपको find क्या करना है कि कितने तरीके हैं जिससे आप इस लोग को open नहीं कर सकते अधिक्तम तरीके आपको find करने कितने अधिक्तम बार आपको try करना पड़ेगा इस लोग को खोलने के लिए जिसमें आप लोग को open नहीं करता होगा फटावट find करके बताइए question समझ में है एक number लोग जिसमें तीन रिंग्स है जीरो से नो तक अंक अंकित है तो तरीकों की संख्या बताईए अधिक्तम तरीकों की संख्या बताईए या अधिक्तम प्रेयासों की संख्या होगी अधिक्तम असफल प्रेयासों की संख्या असफल प्रेयास किसके इस लोग को open करने के हाँ तो एक number लोग जिसमें तीन रिंग्स पर जिरो से नो तक अंक अंकित है तो तो इस लोग को खोलने के अधिक्तम असफल प्रेयासों की संख्या होगी तो अधिक्तम असफल प्रेयासों की संख्या क्या होगी बता दीजिए फटा फटा तो टोटल कितने नंबर बन सकते हैं पहले तो आपको पता करना पड़ेगा तो ये एक number lock वाला, देखा है न number lock, अपने तो सबको समझ में आ रहा होगा, तो एक बार try कीजिए, क्या सोच रहे हो, आप किस धंग से सोच रहे हो, बतलब अपने mind को थोड़ा सा यही से धीरे-धीरे करके हमें level बढ़ाना पड़ेगा, तो धीरे-धीरे mind का activation स्टार्ट हो हो जाना चाहिए, तो परत-दर-परत जो भी mind की थोड़ा सा activate mode में आता जाएगा आपका mind, तो अपने आप आगे आगे अपना level भी वड़ता जाएगा, ठीक, समझ में आया कुछ, क्या करना है, कुछ, समझ में आ रहा है, क्या किया है, मतलब, अच्छा मुझे पहले लोग ओपन हो सकता है, नमबर लोग है, उसको ओपन करने का एक ही तरीका है, एक particular नमबर आपने set कर दिया, suppose आपने set कर दिया 123, तो आपका नमबर आपको बता है, आपका secret code क्या है 123, मतलब जैसे ही पहले वाली ring में 1, दूसरी में 2, तीसरी में 3 आएगा, लोग ओपन हो ज 0 भी allowed है, 0 भी आ सकता है, 0 से 9 तक है, ring घुमा घुमा के देखते हैं, आता है 0, हो सकता है, तीनों में 0, 0, 0 आ जाए, और वो भी एक code होता है, 0, 0, 0 भी, कि आपने set कर दिया, नया नया जब लाते हैं, तो उसमें 0, 0, 0 code ही set होता है, तो वो भी एक number या संभा हो है, तो हम क् display हो रहा है, इस पहले display में, कितने अंक आ सकते हैं, 0 से 9 तक कुछ भी आ सकता है, मतलब 10 possibilities हैं, 10 में से कुछ भी आ जाएगा, तथा या और, इसमें भी साथ में करना है, इसमें जो भी आ रहा है, वो इससे independent है, तो इसमें भी तरीके कितने होंगे, इसमें भी 0 से 9 तक कुछ संख्या हैं बनते हैं, वैसे भी clear है ना, सबसे छोटी संख्या कौन सी बनेगी, 0 0 0, मतलब 0 सबसे छोटी संख्या बनेगी, फिर 0 0 1, 0 0 2, इस तरह के number बनते जाएंगे, और सबसे बड़ी संख्या कौन सी बनते हैं, 9 99, ठीक हैं, तो 1 से 990 में तक 990 में संख्या होगी, औ और एक यह 0 0 0 बन रहा है, मतलब 1000 संख्या हैं बन रही है टोटल, तो टोटल जो बच्पन में गिंती सिंख्या थी, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 1000 तक तो आती है ना, तो 1000 तक गिंती भी जिसको आती है, वो इस question को कर सकता है, आरिवास मंजमें, तो टोटल कितने अंक बन सकती हैं, 1000 संख कोड है, बस वही डायल करोगे, तभी यह लोग ओपन होगा, तो सफल प्रयास एक हैं, तो असफल प्रयासों की संख्या कितनी हो जाएगी, असफल प्रयासों की संख्या, 1000-1, मतलब 999, अधिक्तम 999, असफल प्रयास आपको करने पड़ेंगे, मतलब कभी आपका लोग गलती से आप भूल गया, आपने कुछ स्टेट किया और लोग भूल गया, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अधिक्तम 999 नमबर डायल करके देखने पड़ेंगे, लोग तो आप ओपन कर लोगे, मतलब जो अब वो चोरी के तरीके नहीं बता रहो, सिंपल था, तीन डिजिट का अगर नमबर लोग कभी गलती से आप ही का, अगर लोग हो गया, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले 000 करके लोग उपन करके देखोगे, नहीं हुआ, 001 करके देख लो, 002 देख लो, 003 तो maximum आपको 999 बार सफल होगे, बट हजार भी बात तो 100% आप सफल होगे, बट इतनी बुरी किसमत भी लेके नहीं चलते हैं, यहां तो हमने मान लिया, कि चलो हमारी किसमत ही इतनी बुरी है, कि हमें 999 टाइंस असफल प्रयास करने पदेंगे, ठीक, बट बुरी किसमत गलती से अपना ही लोग है, तो जोरी नहीं हम उसको किसी एक्पर्ट के पास लेके जाए, अगर 5-10 मिट भी अपने पास हैं, तो हम आराम से 000 से एक एक नमबर डायल करते जाते हैं, तो कहीं नहीं जाके अपना लोग ओपन हो जी जाता है, आगी बात समझ में, तो एक ट्र पास नहीं चल रहा है, सारा जो भी चीज कर रहे हैं, काफी इंपोर्टेंट चीज है, और अपने बैसिक जीरे जीरे यहीं से लिए होने वाल है, अगला किस्टन देखिए, पताब अगला किस्टन क्या है, कि जैसे यह रूम है मेरे पास, ठीक है, इस रूम में 10 बल्स लग अब आपको फाइंड क्या करना है, आपको फाइंड करना है, इस कमरे में टोटल लाइट आने के तरीके, कमरे के प्रकाशित होने के कितने तरीके हैं, 10 बल्ब हैं, 10 अलग अलग बल्ब हैं, सारे सही है, एक भी फ्यूज नहीं है, सारे बल्ब सही हालत में हैं, और इन 10 बल किया करोंगे ? थोड़ा सा सूचिए एक कमरा है, बड़ा सा कमरा है, दस दस मलप लगए है, साए भाल साहिए एक भी चीजी नहीं है presenti दस महीं के लिए 10 बटन दे रखें आपको और आपको कमरे को प्रकाशित करना है तो प्रकाशित करने के तरीकabout केसे होंगे मतलब एक भी bulb on हो गया तो कमरे में आगी लाइट, कमरा होगया प्रकाशिच, तो man condition लिए, एक भी bulb अगर ओन हुआ, मतलब light तो आ रही है, तो इसमें सारे कैसेज हैं, एक बलब होने, दो बलब होने, तीन बलब होने, या पूरे 10 के 10 होने हैं, हर कैसमें लाइट आएगी, तो टोटल तरीके कितने होंगे, फटा-फट ज्यास करके बताईए कमरे को प्रकाशित करने के, फटा-फट जल्दी, ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, बैसिक क्योश्चन कर रहे हैं, बिल्कुल आपको अपने दिमाग से सूचना है, अपने दिमाग से अंसर देना है, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, बहुत चोटी सी चीज है, गढ़ना चड़ना है, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाईए, उसके बाद ही, मतलब खुद का दिमाग जब एक्टिव करोगे, फिर मैं बताऊँगा, तो आपको चीज़े ज़्यादा अच्छे समझ में आएगी, समझ में भी आएगी और लॉंग टाम तक याद भी रहेगी, बट डारेक्ट में बताता जा रहा हूँ, आप सुनते जा रहे हो, तो उसके फिर आपके दिमाग में उसीज़े नहीं आने वाली, बसे कहां नहीं के तरह सुनते चलोगे, उससे काम नहीं चलेगा, तो दिमाग आपको अपना एक्टिवेट करना पड़ेगा, क्योंकि हाला गला केसेज बनेंगे, वो केसेज आपको खुद को सोचने पड़ेंगे, केसे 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 बनता है, तो समझ में आया, इसमें कुछ, क्या दिया हुआ है, दस बल्ब है, दस डिफरेंट स्विचेज है, तो अब माइनस के, उसमें से एक माइनस कर दिया, अब मुझे यहां बता दीजिए, कि मतलब बैसिकली देखना क्या है, स्विच का तो हम कुछ करनी सकते हैं, हम तो स्विच को ही ओन आप कर सकते हैं, तो स्विच की टोटल पोजिशन कितनी हैं, या पहले वो बता दो, कि कितनी किया होए, एक ही तरीका होगा जिसमें सारे के सारे सारे स्विचे के, ओख होगे, आप रूम से बाहर जाते हो, दस के दस बटन बं करे का जाओगे, तो जब 10 के 10 बटन बं है, तो कम kendra में light नहीं आ रही है, ये बात समझ में आगी, मतलब light नहीं आने का तो केबल एक तरीक क्या है आपको total suggest to position कितनी है वो पता करनी है तो total तो total तरीके मतलब switches की position के total तरीके में चाह calcium तो पहले switch की position कितनी है या तो switch on होगा या off होगा मतलब बीच में नहीं अठका देना है switch को सई switch है अपने बिल्कुल नए-णए switch लगाए है तो नए-णए switch है, bulb भी नए, switch भी नए है मतलब या तो on होगे या off होगे बीच में कहीं नहीं होचकता तो पहले switch के लिए number of position कितनी होगी या तो on या off मतलब दो position possible है दूसरे switch के लिए position बताइए ये भी या तो on होगे या off होगे सारे switch के लिए ये या तो on है या off है मतलब हर switch के तरीके कितना है दो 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 तरीके हैं total ठीक है या तो on position में है या off position में मतलब हर स्विच के लिए टोटल पोजिशन के तरीके दो हुए तो टोटल मतलब डिफरेंट डिफरेंट पोजिशन कितनी हो जाएगी डिफरेंट डिफरेंट पोजिशन क्या करेंगे मतलब या तो फॉस्ट वाला ओन है तो सेकेंड वाला ओन हो सकते हैं ठर्ड वाला ओन हो स मतलब 10 switches की total position कितनी possible है एक हजार choice possible है इसमें से केवल एक तरीका है जिसमें light नहीं आएगी तो कमरे के प्रकाशित होने के कुल तरीके कमरे के प्रकाशित होने के कुल तरीके कितने होंगे इस एक हजार चोईस में से है फिर्फ एक तरीका जब सारे के सारे switches बन रहे और position में है उसको माइनस कर दूँगा तो एक हजार 23 तरीके ऐसे होंगे जिसमें कमरे में light आएगी ये बात प्रकाशित है तो देखने में बहुत छोटा सा सर्फ 10 switches और एक हजार 24 पोजिशन बिल्कुल एक हजार 24 पोजिशन से आप बना के देख लिजिए मतलब पहले वाला own है तो बाकी की पोजिशन बतलब बनाओगे तो पूरे 1000 मतलब बनाने में जिए जब सारे ओफ है एक हजार 23 तरीके आ जाएंगे आर यह बात समझ में कुछ कुछ हाँ तो यह बाते हैं बस समझते चलिए यहीं से आपके कंसेट्ट बिल्डप होने वाले और दीरे दीरे इनी कंसेट्ट को लेके हम पूरा का पूरा पर्मुटेशन इसी तरीके से कंप्लेट करने वाले हैं ठीक अगला प्रेशन लिखिए एक और प्रेशनी करते हैं नेक्स्ट एक इसन सपोज ले लिया आपके पास चार लेटर्स हैं यह क्योश्चन नॉट कर लो पूरा चार बिन पत्रों को बिन वर्ड लगा लेना चार बिन पत्रों को तीन लेटर बॉक्स में दालने के या प्रेश्चित करने के कुल तरीके बताइए यह क्योश्चन नॉट का क्या आपके पास चार लेटर है और तीन लेटर बॉक्स है तो तीन लेटर बॉक्स में चार पत्रों को चार लेटर को कितने टाइप से आप पोश्च कर सकते हो यह बताइए कैसे करेंगे इसे तीन लेटर और नहीं चार लेटर और तीन लेटर बॉक्स आप चार लेटर, तीन लेटर बोक्स, चार हैं आपके पास लेटर, तीन है लेटर बोक्स, बताइए कितने तरिकों से पोश्ट हो सकते हैं, तो ऐसे क्या देखना है आपको, आप पोश्ट किसको कर रहे हो, आप लेटर बोक्स को पोश्ट भी करने जा रहे हो ना, आपके लेटर पोश्ट करना है फिर लगा दो यह पहला भी पोश्ट करना है और दूसरा भी पोश्ट करना है और तीसरा भी पोश्ट करना है और चोथा भी पोश्ट करना है यह बाद समझ में आ रही है या तो नहीं लगाऊंगा ना या तो पहला लेटर या दूसरा लेटर मतलब पेसा नहीं बोलावाना है कि आपको एक ही letter post करना है, चारो letter post करना है, मतलब क्या लगेगा? और लगेगा पहला post, और दूसरा, और तीसरा, और चोसा, तो यह और लगने वाला है, मतलब तरीकों के क्या करना है? Multiply करना है, clear? तो यहां क्या करना है मेरे पास, किसको distribute कर रहा हूं मैं letters को मेरे हाथ में letter है मैं letter को बाट सकता हूं letter box को नहीं बाट सकता है तो letter को कैसे बाटेंगे पहले letter के लिए कितने option है पहले letter को मैं 3 letter box है मेरे सामने पहले में डाल सकता हूं दूसरे में या तीसरे में तो पहले वाले लेटर के लिए कितने option हो है तीन option ये बात समय में आई दूसरे वाले लेटर के लिए कितने option हो है दूसरे वाले लेटर के लिए भी तीन ही option है पहला लेटर बॉक्स दूसरा है तीसरा ऐसा तो नहीं होगा न कि एक लेटर एक में डाल दिया तीनों में से किसी एक में जा सकता है, इसी तरह तीसरे लेटर के लिए भी आपके पास तीनों अप्शन है, यह सा तो नहीं है कि पहले मैं मना कर दिया कि इस लेटर बॉक्स में यह डाल दिया तो दूसरे में ही डालना पड़ेगा, इसमें ही डालना पड़ेगा, ऐसी कोई condition कंडिशन दे रखी होगी तब उसकी भी बात करेंगे, तो अभी अपने पास कोई condition नहीं है, तो मेरे पास चारों लेटर के लिए तीन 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 ओप्शन हो गए, ठीक है, और चारों को डालना है, मतलब पहला और दूसरा और तीसरा और चो था, मतलब सारे तरीकों को क्या करना पड़ेगा, multiply करना पड़ेगा, तो answer क्या आजाएगा, P की पावर 4 मतलब, एक्यासी तरीक ऐसे है, जिससे आप चार लेटर्स को तीन लेटर बॉक्स में ड्रॉप करते हो, ये वाद समझ में आई, चलिए ये भी समझ में आई,